तो पिछले पार्ट में लिन सिन ने सबको बताया था कि किस तरह से फायर एनर्जी के आउट ऑफ कंट्रोल होने के वजह से उसके फादर मारे गए थे और फिर इसे बचाने के लिए उसकी मदर ने खुद को सेक्रीफाइस कर दिया था। फिर वो आगे कहता है कि इसी वजह से मैं अटैक मैजिक से नफरत करता हूँ और इसके अलावा मुझे इसी बात से अटैक मैजिक को यूज करने से डर भी लगता है। अब इस तरह से हम देखते हैं कि इसके बारे में बात करते हुए लिन सिन काफी इमोशनल हो गया था और फिर वो आगे इनसे कहता है कि भले ही मैं अटैक मैजिक का यूज नहीं कर सकता तो क्या हुआ, लेकिन इसके बाद भी मैं अपने टीम की हेल्प करने के लिए अपने सारे चीज का यूज कर लूंगा। और अभी तुमने कहा ना कि अगर किसी दिन हाओचेन अपने एनिमी को नहीं हरा पाया तब उसके बाद मैं इसके बारे में क्या करूंगा, तो मैं तुम्हें बताना चाहता हूं कि मैं अपने टीम को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने बॉडी का यूज करूंगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर लिसिन भी पूरी तरह से हैरान हो जाती है। तभी लिनसिन कहता है कि अगर आज शायर को कुछ भी हो गया तो फिर मैं इसे रिपे करने के लिए अपने लाइफ का यूज करूंगा। अब इस तरह से इसके बारे में जानकर वे सभी इसके बारे में कुछ नहीं बोल पाते और फिर लिसिन का कैप्टन भी उससे कहता है कि अब तुम इसके बारे में बात करना बंद करो। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हाओचेन अपने पावर का यूज करके शायर को बचाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी अचानक से एटर्नल टावर वाले लॉकेट के अंदर से कोई पावर बाहर आने लगती है और वो अपने पावर का यूज करके शायर को हील करने की कोशिश करने लगी थी। लेकिन अब इस बात के वजह से खुद हाओचेन भी पूरी तरह से हैरान हो गया था और अब उसे यकीन नहीं होता कि इसकी पावर शायर को हील कर रही है। इसके बाद वो हैरान होते हुए कहता है कि क्या यह एटर्नल टावर के वजह से है। फिर वो याद करने लगता है कि जब वो एटर्नल टावर से बाहर आने वाला था तब एटर्नल टावर ने अचानक से वहाँ के सारे स्पिरिट को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया था और फिर इस तरह से वो सबसे प्योर डेथ एनर्जी में चेंज हो गए थे। इसीलिए हाओचेन को समझ आ जाता है कि इसका यूज करके शायर को हील करना सबसे बेस्ट रहेगा, क्योंकि असल में इसके पास में डेथ वाली एट्रीब्यूट है। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि इसके पावर ने शायर के इंजरी को हील कर दिया था और आखिरकार अब इस तरह से वो होश में आ गई होती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से हाओचेन भी काफी खुश हो गया था, लेकिन फिर इसके बाद वो उसके हाथ पर लिखकर उससे पूछता है कि जब तुमने सर्कुलेशन पावर का यूज किया था तब उसके दौरान तुमने अपने सभी सिक्स सेंस में से किनका यूज किया था। जिसके बाद हम देखते हैं कि शायर भी इसे बता देती है कि इसने देखने सुनने और टेस्ट वाले सेंस को खो दिया है, लेकिन अब इसके बारे में जानकर हाओचेन को काफी बुरा लग रहा था और फिर वो शायर से कहने लगता है कि इसमें मेरी ही गलती है कि मैं यहाँ पर आने में लेट हो गया, जिसके वजह से तुम्हें अपने सर्कुलेशन पावर का यूज करना पड़ा। अब इसी वजह से हम देखते हैं कि हाओचेन शायर को सॉरी कहता है, लेकिन इस पर शायर उससे कहती है कि तुम मेरे बारे में चिंता ना करो, क्योंकि मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मैं बहुत तेजी से रिकवर हो रही हूँ, क्योंकि बैकलैश के वजह से मुझे जो पेन हो रहा था वह अब काफी हल्का हो गया है। तब इसके बारे में सुनकर हाओचेन सोचता है कि क्या एटर्नल टावर ने शायर के रिकवरी स्पीड को बढ़ा दिया, लेकिन आखिरकार अब तो सायर ने अपने तीन सेंस को खो दिया था और फिर वो सायर से कहता है कि अब मैं ही तुम्हारे लिए ये तीनों सेंस हूँ और आज के बाद मैं तुम्हें किसी भी खतरे में नहीं डालूँगा। लेकिन इसके बाद वो सायर से कहता है कि अब तुम अच्छे से आराम करो, क्योंकि अब इसके बाद हम यहाँ से घर जाने वाले हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि सायर भी इसकी बात मानकर आराम करने लगती है। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि हाओचिन को सायर के बारे में काफी चिंता होती है और फिर वो कहने लगता है कि सायर भले ही होश में आ गई है, लेकिन अभी भी वो इतने दूर तक ट्रेवल नहीं कर पाएगी और इसीलिए अगर हमें अलायंस में वापस आना है तो हमें सबसे फास्ट और सबसे सेफ तरीके को खोजना होगा। इसके बाद वो इसके बारे में बात करने के लिए बाकी लोगों के पास में आता है। तब इसके बारे में सुनकर दूसरा कैप्टन कहता है कि पिछले फाइट के वजह से हम सभी बहुत ही बुरे तरीके से जख्मी हैं, इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि रिकवर होने में हमें कुछ टाइम लगेगा। इसके अलावा अगर हमें यहाँ से वापस जाना है तो इसमें सात से आठ दिन तो लग ही जाएंगे और इसी वजह से मुझे ऐसा लगता है कि अभी यहाँ से जाना हमारे लिए बहुत ज्यादा रिस्की है। तब इसकी बात सुनकर हाओचेन भी इसके बारे में कुछ देर के लिए सोचता है और फिर इनसे कहता है कि तुम सभी इसके बारे में ज्यादा चिंता ना करो, क्योंकि मुझे लगता है कि हमारे पास में अभी भी एक रास्ता है। तब इसके बारे में सुनकर सीमा सियान उससे पूछता है कि क्या सच में, जिस पर हाओचेन कहता है कि मैंने प्रिंसेस यूई के दिए हुए मैप को देखा था, इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि वो अभी भी हमारे बहुत करीब है और अगर किसी तरह से हम उसके पास तक पहुंच गए तब उसके बाद हम उसकी मदद लेकर वहां से निकल जाएंगे। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर इसके लिए कुछ लोग रेडी नहीं होते और फिर हानियू हाओचेन से कहता है कि तुम्हें लगता है कि यह इतना ज्यादा आसान होगा, लेकिन क्या तुम्हें नहीं लगता कि उसने हमें फंसाने के लिए बहुत सारे ट्रैप भी लगाए होंगे। तब इस पर हाओचेन उससे कहता है कि तुम इसके बारे में इतनी ज्यादा चिंता क्यों करते हो, क्योंकि वैसे भी तो सायर ने उसके ऊपर अपना एक बैन लगा दिया था, जिसके वजह से वो हमें कुछ भी करने की हिम्मत नहीं करेगी। इसी के साथ वो इनसे कहता है कि मैं हाओयू को यहाँ पर रखूंगा, इसीलिए अगर हमारे साथ में वहाँ पर कोई भी गड़बड़ होती है तब उसके बाद मैं तुरंत उसे वहाँ पर समन कर लूंगा। अब इतनी बात कहने के बाद वो इनसे कहता है कि तुम सभी मेरे ऊपर यकीन करो, क्योंकि यहाँ से वापस निकलने का हमारे पास में केवल यही एक रास्ता है। इसीलिए वो इनसे कहता है कि जैसे ही अंधेरा होगा मैं यहाँ से निकल जाऊंगा, जिसके दौरान तुम सभी यहाँ पर बहुत ही अच्छे से आराम कर लेना और इसके अलावा जो भी होगा उसकी जिम्मेदारी तुम मेरे ऊपर छोड़ दो। अब इसके कुछ देर के बाद हम देखते हैं कि लिसिन किसी बात से बहुत ज्यादा परेशान हो गई होती है और फिर वो लिनसिन से कहती है कि मैं तुमसे अकेले में कुछ बात करना चाहती हूँ और इसीलिए तुम मेरे साथ आओ। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसकी बात मानकर लिनसिन भी इसके साथ में आ गया था और फिर उससे पूछता है कि तुमने मुझे अकेले में क्यों बुलाया। इसी के साथ वो उससे कहता है कि क्या तुम अभी भी नाराज हो और क्या इसके लिए तुम मुझे पीटना चाहती हो। लेकिन इस पर शायर उससे पूछती है कि क्या तुम कभी मुझे मिस नहीं करते, पर लिनसिन अभी भी इसके बारे में नहीं समझ पाता और फिर उससे पूछता है कि किस लिए।
लेकिन अब इस पर लिसिन भी इसके बारे में उससे कुछ भी नहीं बोल पाती, जिसके बाद लिनसिन उससे कहता है कि तुमने तो यहाँ पर मुझे किसी चीज के बारे में बात करने के लिए बुलाया था, लेकिन अगर तुम्हें कुछ भी नहीं कहना है तो मैं यहाँ से जा रहा हूँ। लेकिन तभी इस पर लिसिन उसे सॉरी कहती है और फिर उसे बताती है कि मैं तुम्हारे बारे में गलत थी और मुझे तुम्हारे बारे में सच्चाई के जाने बिना तुम्हें नहीं डांटना चाहिए था। इसके बाद वो उससे कहती है कि इस तरह से मैंने तुम्हारे पास्ट के बारे में भी याद दिला दिया, जिसके बारे में शायद तुम कभी भी याद नहीं करना चाहते। तब इस पर लिनसिन उससे कहता है कि कोई बात नहीं, क्योंकि वैसे भी तो इसके बारे में बहुत सारे लोग इसके बारे में सवाल पूछते रहते थे और इसीलिए इसके बारे में रिवील करके मैं काफी रिलैक्स फील कर रहा हूँ। लेकिन अब इस पर लिसिन उससे कहती है कि फिर भी मुझे तुम्हारे साथ में ऐसा नहीं करना चाहिए था और मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैंने तुम्हारे साथ में गलत किया है, क्योंकि फिर इस तरह से मैं भी काफी रिलैक्स फील करूंगी। तब इस पर लिनसिन उससे कहता है कि अब इसके बारे में बात करना बंद करो, क्योंकि आखिरकार मैं तुम्हें कैसे पीट सकता हूँ। यह सुनकर लिसिन उससे कहती है कि तुम इसके बारे में चिंता ना करो, क्योंकि मैं इसके लिए तुम्हारे साथ में फाइट बैक नहीं करूंगी। जिसके बाद हम देखते हैं कि लिनसिन भी इसे थप्पड़ मारने के लिए रेडी हो जाता है, लेकिन आखिरकार वो इसके साथ में ऐसा नहीं कर पाता। इसके बाद वो लिसिन से कहता है कि अब तुम यहाँ से वापस जाओ। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि लिसिन उसे यहाँ से जाने से रोकती है और फिर उससे कहती है कि मैं तुम्हारे टीममेट के सामने अपना फेस कैसे दिखाऊंगी। लेकिन अब इसके ऐसे बातों के वजह से लिनसिन उससे गुस्सा हो जाता है और फिर उससे कहता है कि तुम इसके बारे में बात करना बंद क्यों नहीं करती, क्योंकि वैसे भी अब इसके लिए तुम्हें पीटने या फिर डांटने से क्या मतलब है, और इसके अलावा मेरे पास तो अटैक मैजिक को भी सीखने का साहस नहीं है। अब इतनी बात कहने के बाद वो इसे कहता है कि अगर मैंने तुम्हें पीट दिया या फिर डांट भी दिया तो फिर भी क्या इसके वजह से मेरा हार्ट डिसीज क्योर हो जाएगा। लेकिन इसकी ऐसी बात सुनकर लिसिन उसे यहाँ से जाने से रोकने लगती है, जिसके वजह से हम देखते हैं कि वे दोनों एक दूसरे के ऊपर गिर गए थे और इस तरह से इनके बीच में किस हो गया था। अब इस तरह से हम देखते हैं कि वे दोनों ही इस बात से ऑकवर्ड हो जाते हैं और फिर एक दूसरे से कहते हैं कि इसके बारे में किसी को मत बताना। तब इस पर लिसिन उससे कहती है कि वैसे भी तो मैंने तुमसे अपोलोगाइज कर लिया, लेकिन अब तुम इसे एक्सेप्ट करो या नहीं या पूरी तरह से तुम्हारे ऊपर है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि इसके दौरान लिनसिन का नाक इंजर्ड हो गया था और फिर वो जाने से पहले उसे कहती है कि ऐसा मत सोचना कि इसमें तुम्हारा कोई नुकसान हुआ, क्योंकि वैसे भी ये मेरा फर्स्ट किस था। तब इसके बारे में सुनकर लिनसिन भी कहता है कि यह भी मेरा फर्स्ट टाइम था और फिर वो हैरान होते हुए अपने हार्ट से कहता है कि अब तुम इतने जोरों से धड़कना बंद करो। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि प्रिंसेस हुई अपने ऊपर से बैंड को हटाने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन काफी कोशिश करने के बाद भी वो इसमें कामयाब नहीं हो पाती। जिसके बाद वो हैरान होते हुए कहती है कि क्या इस बैंड को सच में अनलॉक नहीं किया जा सकता। और फिर वो हाओचुन को याद करते हुए कहती है कि तुम ऐसे पहले इंसान हो जिसने कि मुझे इस तरह से हार्म किया है, इसीलिए तुम प्रे करना कि तुम मेरे हाथों में ना आओ, नहीं तो फिर उसके बाद मैं तुम्हारे लाइफ को मौत से भी बदतर बना दूंगी। और फिर इसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। तो अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना।